Hello everyone, welcome back once again. आज मैं आपको बताने वाला हूँ conversion of decimal number into octal number. Decimal number से Octal नंबर में कैसे कन्वर्ट किया जाता है मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। 642 ये डेसिमल में आपको ऑक्टल में कन्वर्ट करना है। तो ऑक्टल में कन्वर्ट करने के लिए आपको 8 से डिवाइड करना होगा। 8 से जब डिवाइड करेंगे तो एट एट जा सिक्सटी फोर और एट का टेबल ये जो है आपको इस तरह से डिवाइड कर लेना है। इस तरह से डिवाइड करेंगे, एट एट जा सिक्सटी फोर, रिमाइंड ये यहाँ पर आप टू बचेगा। एट का टेबल जीरो बार पढ़ेंगे तो जीरो लिखेंगे, रिमाइंडर क्या बचेगा टू। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, एट्टी लिखेंगे और रिमाइंडर कितना बचा टू, तो रिमाइंडर आपको यहाँ पर लिखना है, ठीक है। अब आपको फिर से एट से डिवाइड करना है। एट से जब डिवाइड करेंगे एट का टेबल टेन बार पढ़ेंगे तो एट्टी आएगा आंसर, रिमाइंडर क्या आएगा ज़ीरो, ज़ीरो यहाँ पे लिखेंगे। फिर आपको एट से डिवाइड करना है, एट का टेबल पढ़ेंगे, जैसे एट का टेबल पढ़े टेन को डिवाइड करना है तो एक बार में एट आएगा और रिमाइंडर क्या आएगा टू। एट वन जा एट, रिमाइंडर क्या आया टू। अब वन बचा, अब वन को एट से डिवाइड करना है तो एट का टेबल अब जब पढ़ेंगे आप तो वन नहीं आएगा, तो क्या करेंगे ज़ीरो बार पढ़ेंगे एट का टेबल। जैसे क्या करना है आपको, एट का टेबल पढ़ जब पढ़ेंगे तो एट नहीं आएगा तो क्या करेंगे ज़ीरो बार एट का टेबल पढ़ेंगे तो यहाँ पे क्या आएगा रिमाइंडर में वन आ जाएगा। आंसर क्या आएगा ज़ीरो और रिमाइंडर वन आएगा। तो आपको यहाँ पे क्या करना है जीरो लिखेंगे, आंसर में क्या लिखेंगे एट के टेबल जीरो बार पढ़ेंगे और रिमाइंडर क्या आएगा वन, रिमाइंडर आपको यहाँ वन लिखना है, ठीक है। एट के टेबल जीरो बार पढ़ें तो आंसर जीरो आया और रिमाइंडर क्या आएगा वन। आपका आंसर जो होगा यहाँ से ये स्टार्ट करते हुए ये लिखना आंसर, आपको आंसर हो गया वन टू ज़ीरो टू, ये जो है आपका आंसर हो गया ऑक्टल। फाइनल आंसर इस तरह से आप लिख सकते हैं six hundred forty two one two zero two, ये ऑक्टल में कन्वर्ट हो गया, ये आंसर हो गया आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है nine thousand two hundred forty six, ये डेसिमल में आपको कन्वर्ट करना है ऑक्टल में। तो ऑक्टल में कन्वर्ट करने के लिए आपको एट से डिवाइड करना है। एट से डिवाइड करेंगे इस तरह से, एट वन जा एट, यहाँ क्या बचा वन और टू, ट्वेल्व हो गया, एट वन जा एट, यहाँ पर फोर बचा, फोर और फोर फोर्टी फोर हो जाएगा, एट फाइव जा फोर्टी और यहाँ क्या बचा फोर और सिक्स, एट फाइव जा फोर्टी, रिमाइंडर आपको बचा यहाँ पे सिक्स। अगर आपको इस तरह से डिवाइड करने नहीं आता है तो आप जो है इस तरह से जनरल जिस तरह से डिवाइड करते हैं आप इस तरह से डिवाइड कर लेंगे, ठीक है। रिमाइंडर क्या आएगा सिक्स। फिर इसी तरह से नेक्स्ट डिवाइड करेंगे, अगेन एट से डिवाइड करेंगे, एट वन जा एट, थ्री बचेगा, थ्री और फाइव थर्टी फाइव हो जाएगा, एट फोर जा थर्टी टू, फिर थ्री बचेगा यहाँ पर रिमाइंडर, थ्री और फाइव थर्टी फाइव हो जाएगा, एट फोर जा थर्टी टू, रिमाइंडर क्या बचेगा, रिमाइंडर जो बचेगा यहाँ पर आपको लिख देना है, ठीक है। फिर आपको एट से डिवाइड करना है, एट वन जा एट, यहाँ क्या बचेगा सिक्स और फोर, सिक्सटी फोर हो जाएगा, एट एट जा सिक्सटी फोर, रिमाइंडर आपको क्या बचेगा, जब पूरी तरह से डिवाइड हो जाएगा तो आप देखेंगे रिमाइंडर जीरो बचेगा। यहाँ पर आप इस तरह से डिवाइड अगेन फिर से करके देख सकते हैं। एट से जब डिवाइड किया गया तो यहाँ पर आंसर है वन फोर्टी फोर और थ्री, जब वन हंड्रेड फोर्टी फोर को डिवाइड किया गया तो आंसर है एटीन और रिमाइंडर क्या आया जीरो। इस तरह से आप डिवाइड कर लेंगे। अब आपको डिवाइड करना है एटीन को, एटीन को डिवाइड करना है तो एट से आपको फिर से डिवाइड करना, एट टू जा सिक्सटीन, रिमाइंडर क्या बचा टू, रिमाइंडर आपका क्या बचेगा टू हो गया। अब आपको एट का टेबल पढ़ना है ऐसा कि जो टू आ जाए, तो एट का टेबल जब आप पढ़ेंगे तो टू तो किसी भी नहीं आएगा, तो आप क्या करेंगे देखिए एट का टेबल पढ़ा गया, जीरो बार पढ़ा गया तो रिमाइंडर क्या आया टू। एट का टेबल जीरो बार पढ़ना है आपको तो रिमाइंडर क्या आएगा टू, क्योंकि एट का टेबल जीरो बार पढ़ेंगे तो आंसर क्या आएगा जीरो आएगा। कोई भी नंबर को किसी से भी जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे, किसी भी नंबर को जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर आएगा जीरो। तो यहाँ पर क्या करना है आपको, एट का टेबल जीरो बार पढ़ेंगे, क्योंकि वन बार पढ़ेंगे तो एट आ जाएगा तो इससे बड़ा हो जाएगा, तो आपको जीरो बार पढ़ना है। तो जैसे ही जीरो बार पढ़ेंगे तो रिमाइंडर आपका टू आएगा, रिमाइंडर क्या आएगा टू। ये आपका कंप्लीट हो गया। आप आंसर लिखेंगे तो आंसर आपको लिख लिखना होगा, इसका आंसर ये होगा nine thousand two hundred forty six का आंसर होगा। यहाँ से आपको आंसर लिखना है, इस नीचे से ऊपर की ओर आंसर लिखना है। आंसर होगा टू टू जीरो थ्री सिक्स, ये ऑक्टल में कन्वर्ट हो गया। इस तरह से आप कन्वर्ट कर सकते हैं। आप ज़्यादा ये देखिए इस तरह का जो नंबर बड़ा नंबर होगा तो हो सकता है आपको कन्फ्यूज़न हो, कन्फ्यूज़न हो तो इसलिए आप क्या करेंगे, रफ कॉपी लेकर आप डिवाइड कर लेंगे। डिवाइड करने के बाद जो आंसर आएगा यहाँ लिखना है, रिमाइंडर यहाँ लिखना है। फिर एट से डिवाइड करेंगे, आंसर यहाँ पे लिखना है, रिमाइंडर यहाँ पे लिखना है, रिमाइंडर मतलब शेषफल। फिर जब आंसर आएगा फिर एट से इसको डिवाइड करेंगे तो ये आंसर यहाँ पे लिखना है और रिमाइंडर यहाँ पर आपको लिखना है।
फिर आपको एट से डिवाइड करना है, एट टू जस्ट सिक्सटीन, रिमाइंडर आएगा यहाँ लिखना है। फिर एट का टेबल पढ़ेंगे, देखिए यहाँ पर लास्ट में आपको जैसे ही देखिए जीरो आ गया, आगे काम स्टॉप कर दिया गया। आंसर आपको इस साइड से नीचे से ऊपर की ओर लिख देना है। फर्स्ट वाले में क्या था 642 में, यहाँ पर भी आपको क्या किया गया, एट से डिवाइड किया गया, आंसर यहाँ पर लिखा गया, रिमाइंडर यहाँ लिखा गया टू। एट से डिवाइड किया गया, आंसर यहाँ लिखा गया, रिमाइंडर जीरो लिखा गया। एट से डिवाइड किया गया, वन आया, रिमाइंडर टू यहाँ लिखा गया। लास्ट में देखिए एट जब ए वन बचा तो एक इसका भी जो है डिवाइड करना है, एट से डिवाइड किया गया तो रिमाइंडर डिवाइड किया गया तो आंसर जीरो आया, रिमाइंडर वन आया। तो फाइनल आपका आंसर जो हो गया वन टू जीरो टू, इसका फाइनल आंसर हो गया। इस तरह से आप जो है डेसिमल नंबर से ऑक्टल नंबर में कन्वर्ट कर सकते हैं। ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया तो एक आपके लिए क्वेश्चन है जो आपको कंप्लीट करना है। क्वेश्चन है वन टू फाइव एट, इस नंबर को आपको कन्वर्ट करना है ऑक्टल में। इस नंबर को आपको ऑक्टल में कन्वर्ट करना है। इसका आंसर क्या होगा हमें हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। Thank you so much for watching.